Hi investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। इस एपिसोड में हम लोग बात करेंगे SBC exports के बारे में। तो पहले हम लोग देख लेते हैं कंपनी के थोड़े बहुत फंडामेंटल्स, फिर आते हैं चार्ट्स पे और वहाँ डिसाइड करते हैं कि बाइंग करनी है या नहीं। तो यहाँ पे अगर हम लोग कंपनी के अंदर देखें तो कंपनी किसी एक सेक्टर में काम नहीं कर रही है, एक मल्टीपल सेक्टर्स में काम कर रही है, जो कि एक तरह से डबल एज स्वॉर्ड हो सकती है। क्योंकि ऐसे में होता क्या है, यूजुअली कंपनी एक बिजनेस पे फोकस नहीं कर पाती है और ऐसे में कभी-कभी ये होता है कि एक दो बिजनेस ऐसे निकल के आ जाते हैं जो वो नुकसान करने लगते हैं वो जो बिजनेस को। तो अल्टीमेटली बिजनेस को ये जो डाइवर्सिफिकेशन करते हैं, अल्टीमेटली बिजनेस को करना क्या पड़ता है, उन जो लॉस कर रही हैं उसको सस्ते में किसी दूसरे कंपनी को बेचना पड़ जाता है। तो जब बिक जाए वो वाली कंपनियां, तब यहाँ पे आप लोग बाइंग कर सकते हैं। लेकिन पहले अभी आपको हमें कंपनी को उसको समय देना पड़ेगा, इस कंपनी को रिकॉग्नाइज करना पड़ेगा कि इनका अल्टीमेटली कौन सा बिजनेस है तो ज़्यादा अच्छा परफॉर्म कर रहा है। जैसे अभी यहाँ पे देखें तो अगर यहाँ पे देखा जाए तो IT sector के अंदर घुसे हुए हैं ये लोग, टेक्सटाइल के अंदर है और ऑनलाइन ऑफलाइन होटल बुकिंग के अंदर है। तो ऐसे तीन बिजनेसेस हैं इनके। तो पहले इनको ये अल्टीमेटली इनको खुद ही समझ में आएगा कि इनके अंदर एक या दो ही बिजनेस होंगे जो चलेंगे। तो उसके बाद होगा क्या, कंपनी सारे बिजनेसेस को अलग अलग करेगी। उसके बाद हम हिंट दे दे रहे हैं, ये चीज़ आपको कोई बताएगा नहीं पूरे यूट्यूब पे, जहाँ जहाँ ढूंढ लो। तो उसके बाद होता क्या है प्रोसेस, ये भी सुन लेना और आपको खुद फॉलो करना पड़ेगा ये चीज़। ये ज़रूरी नहीं है कि अलग हो आगे चल के, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली 80% टाइम 70% टाइम ये कंपनियां करती हैं। जब स्टार्ट करते हैं तो उनको थोड़ा सा इतना आइडिया होता नहीं है। अब आप खुद ही सोचो, जब आप तीन तरह के बिजनेसेस कर रहे हो तो किसी एक बिजनेस पे शायद फोकस ना कर पाओ। तो एक बिजनेस पे अगर फोकस नहीं कर पा रहे हो तो अल्टीमेटली आपकी एफिशिएंसी कम हो रही है। उस वजह से होगा क्या, आपको अल्टीमेटली जो वो वाला बिजनेस जो कम चल रहा है, जिसमें आप लोग कम अच्छा परफॉर्म कर रहे हो, उसको ड्रॉप करना पड़ेगा, उसको किसी दूसरे बिजनेस को बेचना पड़ेगा, हो सकता है सस्ते में बेचे। तो ये सब चीज़ें जब रिफाइन हो जाती है, एक बार सॉर्टेड हो जाती है, मतलब मान लेते हैं कंपनी को अल्टीमेटली करना क्या है, फिर ये IT services पे फाइनली आके मानते हैं कि हम IT business बनेंगे। उसके बाद जब ये कंपनी एक जगह पे फोकस करेगी तब यहाँ पे आपको एक टर्न अराउंड प्ले करने के लिए मिलेगा, क्योंकि तब तक ये लोग काफ़ी लॉस बुक कर चुके होंगे। तब तक यहाँ पे आप लोग को मिलेगा कि क्योंकि लॉस में अपने बाकी दोनों बिजनेस बेचे होंगे या एक बिजनेस बेचे होंगे, तो उस वजह से कंपनी के स्टॉक्स भी काफ़ी सफ़र करेंगे। बट उसके बाद अल्टीमेटली यहाँ पे क्योंकि एक बिजनेस फोकस करेंगे, यहाँ पे होगी इनकी प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ेगी और फिर स्टॉक के प्राइसेस भी बढ़ेंगे। तो यूजुअली ऐसा ही होता है। ये एक हम कह सकते हैं कि फोर्स ही कर रहे हैं हम, ज़रूरी नहीं है ऐसा, लेकिन इसका एक हमको आपको एग्जाम्पल देना था, इसलिए SBC export को फिलहाल उठाया हुआ है। तो अब यहाँ पे नीचे आते हैं, अभी देखेंगे फिलहाल तो एफिशिएंसी रेशियो उनके ठीक है।
सेल्स ग्रोथ ये सब काफ़ी बढ़िया दिख रही है क्योंकि कंपनी ये बार बार स्विच करती रहती है, क्योंकि एफिशिएंसी यहाँ पे देख सकते हो ज़्यादा, लेकिन फिर भी यहाँ पे मार्जिन कम है। तो ये थोड़ा सा एक फैक्टर हो जाता है क्योंकि अलग अलग बिजनेसेस से अलग अलग मार्जिन बनती है, तो सब चीज़ को मिला दोगे तो हो सकता है मार्जिन थोड़ी सी कम हो जाए, ये रिस्क रहता है। दूसरी डरावनी चीज़ आपको यहाँ पे दिखाएंगे तो ये तो कंसोलिडेटेड हो गया, सॉरी नेट प्रॉफिट पाओगे तो कंसोलिडेटेड ये हो गया। अब यहाँ पे अभी फिलहाल जो कोर बिजनेस यहाँ पे स्टैंड अलोन देखोगे तो 2 साल का बनता है, मतलब ये बिजनेसेस काफ़ी चेंज किए हैं। पहले के जो बिजनेसेस थे अब इसको वो साइड बिजनेस ले रहा है, मेन बिजनेस स्विच करके स्टैंड अलोन देखोगे तो यहाँ पे 2 साल के मिल रहा है आपको। तो ये थोड़ी सी प्रॉब्लम है फिलहाल को, पहले थोड़े सॉर्ट करने दो उनको, फिर आगे चल के देखा जाए कि क्या करना है। अभी फिलहाल वॉच लिस्ट में डाले रहो, देखना जरूर। यहाँ पे किसी भी तरह की इंस्टीट्यूशन की होल्डिंग नहीं है, अगर ऐसा करते रहेंगे तो आगे भी नहीं रहेगी। फिलहाल प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे 65%, पब्लिक की होल्डिंग 34%। आते हैं चार्ट्स पे, तो चार्ट्स पे एक बार हम लोग स्विच कर लेते हैं SBC export. अब SBC export में देखोगे तो फिलहाल यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है, कंसोलिडेट करने के बाद हो सकता है यहाँ पे फ्लैग एंड पोल पैटर्न बना के ऊपर चला जाए, लेकिन ज़रूरी नहीं है, बस आपको फॉलो करना है। अगर इसके अंदर हम अभी फिलहाल बाइंग नहीं करना है और ना ही किसी तरह की हम यहाँ पे कोई रिकमेंडेशन करेंगे बाइंग की, तो अभी फिलहाल मेरा यहाँ पे स्टांस ये है कि यहाँ पे हमको बाइंग नहीं करनी है। एक इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर बना के ब्रेकआउट दे चुका है, उसके बाद भी ऊपर जाता है तो अभी देखेंगे, वेट करेंगे, वॉच करेंगे। कंपनी की सिचुएशन हो सकता है 3-4 साल में अपने आप बन जाए, लॉन्ग टर्म है, लेकिन अगर ऐसा जैसा कहते होता है तो आपको multi bagger returns in future जरूर मिलेंगे। तो एज अ एग्जाम्पल भी ले सकते हो, एज अ लर्निंग भी देख सकते हो, और एज अ इन फ्यूचर आपको देख सकते हो पैसे की बैंक के अकाउंट की तरह इसको देख सकते हो, जो कि आपको पैसा बना के देगा आगे। तो इसको फॉलो जरूर करना, देखना जरूर। ये सब चीज़ें जनरली आपको मिलेंगी नहीं बाकी यूट्यूब पे, ये सब चैनल पे ये सब चीज़ें थोड़ी सी विद इन डीप अगर जाके स्टडी करोगे तब थोड़ी सी पता चलती हैं सब चीज़ें। तो जितना बताए हैं अगर समझ में आया हो तो लाइक बटन ज़रूर दबाना, सब्सक्राइब ज़रूर करना, ना समझ में आया हो तो कमेंट सेक्शन में पूछ देना। हम डाइवर्सिफिकेशन और एक्विजिशन मर्जर क्या इफेक्ट होते हैं कंपनी पे, कैसे इफेक्ट डालते हैं, पॉजिटिव इफेक्ट कब डालते हैं, नेगेटिव इफेक्ट कब डालते हैं, ये सारी चीज़ें हम डाल देंगे अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो ये सब छोटी वीडियो में। हर वीडियो को मतलब हर एक टॉपिक के लिए अलग से वीडियो बनाने का अभी इतना टाइम नहीं रहता, बट इन फ्यूचर अगर टाइम होगा तो ज़रूर बनाएंगे। लेकिन आप लोग अगर डिमांड करते हो पर्टिकुलरली तब ज़रूर उस पर हम फोकस कर सकते हैं। अभी के लिए चलेंगे, मिलेंगे अगले वीडियो में। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर, सब्सक्राइब ज़रूर करना, अपना कैपिटल सेव रखना। Okay bye.